नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल me Saheli पर। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ पोहे से बनाए जाने वाले बहुत ही खस्ता, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट कुरकुरे की रेसिपी। साधारण से दिखने वाले पोहे के कुरकुरे यदि आप एक बार बना लेंगे तो यकीन मानिए बार बार बनाना चाहेंगे, इतना ज़्यादा ये हल्का लगता है खाने में और इसका स्वाद का तो कोई जवाब ही नहीं है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, हमारे पास जो पोहा है ये घर का कुटा हुआ, जैसे कि धान से हम लोग पोहा बनवाते हैं ना, बिल्कुल वही है। तो ये थोड़ा मोटा मोटा सा आपको लग रहा होगा, ये नया नया वाला धान का पोहा है। इसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा मीठा मीठा सा होता है। आप बाज़ार में जो मिलता है पोहा उससे भी बना सकते हैं, लेकिन बहुत जो बारीक वाला होता है वो मत लीजिएगा, थोड़ा हल्का मोटा वाला ही लीजिएगा। पोहे को डाल देना है कोई बर्तन में और अच्छे से मल मल के इसे साफ़ पानी से धो लीजिएगा। तो एक से दो बार जब आप इसमें पानी डाल डाल के इस तरीके से पानी को बदल के साफ़ करेंगे तो ये पोहा बहुत अच्छे से धुल जाता है। देख पा रहे हैं कितना अभी गंदा गंदा सा लग रहा है। तो ये गंदा नहीं होता है, जो पोहा हम लोग कुटवाते हैं ना तो जो टूट जाता है उसके वजह से ये थोड़ा सा मटमैला जैसा लगते रहता है। पोहा हमारा साफ़ हो चुका है, इसमें डाल देना है आधा गिलास के जितना पानी और पानी में इसे छोड़ देना है फूलने के लिए, जिससे पोहा हमारा बहुत अच्छे से फूल के सॉफ्ट हो जाए। तो फ्रेंड चलिए इसमें ढक्कन लगा देती हूँ और पोहे को साइड में रख देती हूँ। वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। फ्रेंड चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। अब पोहे के कुरकुरे के लिए हमें चाहिए होगा सूजी। तो यहाँ पर आधा कप सूजी का इस्तेमाल कर रही हूँ और ये सूजी जो है हमारा मोटा वाला है, तो इसे थोड़ा सा मिक्सी में डाल के बारीक करके पीसना है। सूजी आपके पास कोई भी हो, मोटा वाला ये बारीक वाला, तो उसे थोड़ा सा पीस दीजिएगा तो ये अच्छा इसका जो कुरकुरे है बनेगा और जब आप इसे गूँथेंगे तो ये बहुत अच्छे से सेट भी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स चलिए अच्छे से इसे पीस के और रख लेती हूँ साइड में। सूजी हमारा बहुत अच्छे से पीस चुका है और देखिए कुछ इस तरीके से आटा आटा के जैसे इसे पीसी हूँ। थोड़ा सा टाइम दे के इसे बारीक करिएगा तो ये बहुत अच्छे से पीस जाता है। जैसे चावल का आटा होता है बिल्कुल वैसा ही ये पीस के आएगा। अब इसे निकाल लेना है एक बर्तन में और इसमें डालना है हमें बाकी का मसाला, जिससे कि हमारा जो कुरकुरे है बहुत ही ज़्यादा चटपटा बने। तो इसमें लाल मिर्ची डालना है, थोड़ा हल्दी का पाउडर डालना है। आप अपने पसंद से इसमें सारे मसाले ऐड कीजिएगा। थोड़ा काली मिर्च का पाउडर डालना है, थोड़ा भुना जीरा का पाउडर डालना है, थोड़ा चाट मसाला डालना है, थोड़ा अमचूर पाउडर डालना, माने कि जो घर का बेसिक मसाला होता है वो आप सारे इसमें थोड़ा थोड़ा सा करके डालिएगा, जिससे कि आपका जो कुरकुरे है बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनेगा, खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा।
स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल दीजिए, काला नमक, सादा नमक, चाट मसाला आपके पास जो भी है आप थोड़ा थोड़ा करके डाल दीजिएगा अपने स्वाद के अकॉर्डिंग, आप कितना रेसिपी बना रहे हैं उस टाइप से। तो चलिए फ्रेंड्स, अब इसमें डालना है हमें तेल, दो चम्मच, तीन चम्मच आप तेल डाल दीजिए और अच्छे से मिक्स कीजिए। और इसे अच्छा सा बाइंडिंग देने के लिए हमें इसमें चाहे चावल का आटा या हल्का सा इसमें आपको गेहूं का आटा या हल्का मैदा ज़रूर डालना होगा, जिससे कि अच्छे से ये गुथ चुकी, गुथ जाए। अब देखिए हमारा पोहा जो है बहुत अच्छे से फूल चुका है। इसे डाल देना है छन्नी पे, जिससे कि इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए और पोहा हमारा सूखा सूखा सा हमें मिल जाए। फूलने के बाद पोहा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है। यहाँ पर छन्नी पर डाल दी हूँ और देखिए इसका पानी निकल गया है, तो इसे हटा देना है। और इस वाले आटा के अंदर यानी सूजी वाले मिक्सचर के अंदर ही हमें पोहे को डाल के बहुत अच्छे से गूँथना है। हल्का हल्का सा पानी का छींटा डालते हुए इसका आटा लगा लीजिए फ्रेंड्स। ध्यान रखिएगा कि बहुत ज़्यादा इसे गीला नहीं करना है, बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा तो आपको कुरकुरे बनाने में दिक्कत होगा, कुरकुरे आपका सॉफ्ट ही रह जाएगा, बहुत ज़्यादा खस्ता नहीं बनेगा। तो पहले पानी दे के उससे गूँथ ली हूँ। अब देखिए यहाँ पर लिया है मैंने आधा कप के जितना गेहूं का आटा। आप गेहूं के आटे के जगह में मैदा भी ले सकते हैं, यदि आप मैदा खाते हैं तो मैदा डाल लीजिएगा, और नहीं तो आप इसमें थोड़ा सा गेहूं का आटा, थोड़ा सा चावल का आटा डाल लीजिएगा, जिससे कि इसमें थोड़ा बाइंडिंग भी माने कि ये गुथ जाए अच्छा सा, वापस एक दूसरे में मिक्स हो जाए और बहुत ज़्यादा सूखा सूखा, जैसे पोहा सूखा सूखा सा होता है, सूजी भी वैसा ही होता है। तो इसके लिए इसमें थोड़ा गेहूं का आटा आपको ज़रूर डालना है और बहुत अच्छे से इसे गूँथ गूँथ के सॉफ्ट करना है। बहुत ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं कीजिए, इतना पानी डालिए कि ये गूँथ के अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। फ्रेंड्स, पोहे के mathri भी बहुत स्वादिष्ट बनते हैं, आपको बनाने हैं तो आप ज़रूर बनाइए। हमारे चैनल पर वीडियो अपलोडेड है, आप देख के बना सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से इसे मसल मसल के और गूँथिएगा। इससे क्या होगा कि पोहा जो है वो भी हमारा साथ साथ में गूँथ के एकदम स्मूथ हो जाएगा, पता नहीं चलेगा कि इसमें आपने पोहा डाला है। आटा हमारा लग चुका है बहुत अच्छे से। तो देखिए फ्रेंड्स, अब इसमें से हमें छोटा-छोटा सा लोई तोड़ लेना है, जिससे कि आप कुरकुरे का शेप बहुत अच्छे से दे पाएंगे। तो पाँच मिनट इसे रेस्ट करा के अच्छे से बनाइएगा, तब ये जो कुरकुरे है आपका बहुत अच्छा बनेगा। और देखिए कितना टाइट आटा को लगाया है मैंने। अब छोटा-छोटा सा हमें लोई लेना है और कुरकुरे का शेप देते चले जाना है। तो चलिए आपको कुरकुरे बना के दिखाती हूँ। आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा।
तो आटा में से छोटा छोटा सा इस तरीके से आपको तोड़ लेना है गोली और एक कुरकुरे का शेप देना है। तो फ्रेंड्स, आपको दो तरीके से कुरकुरे बना के दिखाती हूँ। एक तो आप इस तरीके से हाथ से शेप दे सकते हैं, लंबा छोटा जैसा भी आप चाहें बना सकते हैं। homemade kurkure है तो आप अपने पसंद से इसका शेप दे सकते हैं। तो इस तरीके से आप छोटा छोटा सा इसका लोई तोड़ लें और कुरकुरे को बना बना के रखते जाएं। पतला पतला सा बनाइएगा, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बनाना है आपको। और पोहे का कुरकुरे है फ्रेंड तो अंदर तक एकदम खस्ता बनेगा। ये टेंशन ना ले कि ये कुरकुरे खस्ता होगा या नहीं, बहुत ज़्यादा खस्ता बनेगा, देख पा रहे हैं। आपको बचे हुए चावल के कुरकुरे चाहिए फ्रेंड तो कमेंट कीजिएगा, मैं वीडियो का लिंक आपको दे दूँगी। देखिए कुरकुरे में अच्छा सा डिज़ाइन देने के लिए आप इसे इस तरीके से भी बना सकते हैं। उंगली के बीच में लेके हल्का सा दबा दे, देखिए कितना अच्छा इसका डिज़ाइन हो जाएगा। और कुरकुरे को बनाने के लिए आप चाहें तो नीचे जैसे कि चकले के ऊपर भी बना सकते हैं इस तरीके से करके, तो वो भी जल्दी जल्दी बन जाता है। आपको बना के दिखाती हूँ। देखिए इस तरीके से किचन काउंटर पर भी आप बना सकते हैं इसे। और इसके बाद इसमें शेप देना है तो आप उसी तरीके से उंगली का शेप दे दें। देखिए है ना। वीडियो को ज़रूर लाइक और शेयर कर दीजिएगा फ्रेंड, जिससे कि आपका भी सपोर्ट मिले, आपके फैमिली मेम्बर, आपके दोस्तों का भी सपोर्ट हमें मिल सके। जो कोई फ्रेंड्स हमारे चैनल को पहले से सब्सक्राइब कर रखे हैं, हमारे वीडियो को देखते हैं, उन्हें तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ। फ्रेंड्स इसी तरीके से अपने प्यार जो है बनाए रखिए, अपना सपोर्ट बनाए रखिए। देखिए लंबा करके भी आप इसे दो से तीन टुकड़ा में कट कर सकते हैं, जिससे कि और जल्दी जल्दी आपका कुरकुरे बन के तैयार हो जाएगा। कुरकुरे चलिए इतना सारा हमारा बन चुका है। अब मैं आपको झटपट से कुरकुरे फ्राई करके दिखा देती हूँ और इसी तरीके से सारे बचे हुए कुरकुरे बना के हमें रख लेना है। कुरकुरे को फ्राई करने के लिए तेल हमारा गर्म है और देखिए इसमें डाल देना है कुरकुरे। शुरू में आप तेल को थोड़ा गर्म अच्छे से होने दें, उसके बाद जब आप इसमें कुरकुरे डाल देते हैं और कुरकुरे जो है तेल के ऊपर हल्का सा जब उठ जाता है, ऊपर आ जाता है, तब आप गैस के आंच को कम करके अच्छे से इसे अलट पलट करके सेकिएगा, जिससे कि अंदर तक सिक जाए और खस्ता बने। बहुत ज़्यादा तेज़ आंच रखिएगा तो कुरकुरे ऊपर से सिक जाएगा, अंदर से कच्चा ही रहेगा। तो आप देख लेंगे कि आंच को कितना रखना है, जिससे कि आपका कुरकुरे बहुत अच्छे से अंदर तक पक जाए। एक बार में जितना आता है उतना डाल दीजिए। और बच्चों का ऑल टाइम फेवरेट होता है कुरकुरे, तो आप इसे घर में यदि बना कर रखते हैं तो एक तो इसमें आप अपने पसंद का मसाला डालेंगे, अपने पसंद का तेल डालेंगे और खाने में भी टेस्टी होगा, हेल्दी भी होगा और सस्ता भी पड़ेगा। तो आप ज़रूर इस टाइप का रेसिपी घर में बना के रखें।
जब तेल में जो झाग आ रहा है वो ख़त्म हो जाए तो आप समझिएगा कि हमारा कुरकुरे फ्राई हो चुका है। तो देखिए फ्रेंड्स, कुरकुरे का कलर चेंज हो चुका है और ये बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो चलिए कुरकुरे को तेल से निकाल लेती हूँ और बाकी का कुरकुरे इसी तरीके से हमें बना के तैयार करना है। इसके ऊपर आप मसाला जैसे लाल मिर्ची पाउडर, चाट मसाला, कोई भी होममेड मसाला इसके ऊपर डाल के और खा सकते हैं। और यदि आप मसाला नहीं भी डालना चाहते हैं तो ऐसे भी ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है, क्योंकि इसमें पहले से ही सारे मसाले डले हुए हैं। तो आप अपने पसंद से इसमें मसाला डालने चाहते हैं या नहीं डालना चाहते हैं आप देख लीजिएगा। और बहुत ज़्यादा ये जैसे जैसे ठंडा होगा ये खस्ता हो जाएगा, तो आप इसे डब्बे में बंद करके लंबे समय तक स्टोर भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा होगा तो ज़रूर आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.